हाय स्टूडेंट्स, हमने एक नई सीरीज शुरू करी है IdiomOfTheDay के नाम से, जिसमें हम लगातार ये कोशिश करेंगे कि अच्छे अच्छे इडियम्स और फ्रेजेस को आपके सामने लेकर आया जाए और उन्हें बेहतर तरीके से डिस्कस किया जाए। सो, इस सीरीज का ये दूसरा सेशन है जिसमें हमने आज जिस इडियम को चूज किया है वो है carve a niche for oneself. इसे निच भी बोलते हैं, नीश भी बोलते हैं, तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इसे क्या बोलते हैं। Carve a niche for oneself. आइए आगे की स्लाइड में इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। जी, carve a niche for oneself, इसका मतलब है establishing oneself in an organization और field specially by doing excellent work. किसी कंपनी में, किसी पॉलिटिकल पार्टी में, किसी क्षेत्र में अपने कद को मजबूत बनाना। कैसे? अच्छा काम करके। पॉजिटिव फ्रेज है, बोलते नहीं कि अपनी जगह उसने मजबूत बना ली है। मैं आपको इसे ऐसे बताता हूँ कि कोई व्यक्ति एक पॉलिटिकल पार्टी को एक वॉलंटियर के रूप में ज्वाइन करता है और पाँच साल के भीतर वो जो है एक मजबूत पार्टी का कार्यकर्ता हो जाता है, पार्टी का एक मजबूत कार्यकर्ता हो जाता है। कैसे? अपनी बहुत सारी मेहनत के माध्यम से। या कोई व्यक्ति एक एक कंपनी में एक अकाउंटेंट के रूप में या एक, एक क्लर्क के रूप में ज्वाइन करता है और थोड़े ही दिन बाद कंपनी में हर किसी को उसको बहुत ज़रूरत पड़ने लगती है, मतलब वो कंपनी का एक मजबूत, एक इम्पॉर्टेंट मेंबर हो जाता है। This is called to carve a niche for yourself या carve out a niche for yourself. Carve का मतलब आप जानते ही चीज़ों को बनाना, रेडी करना। इसे याद कैसे करेंगे? ध्यान से देखिए, ये जो वर्ड है नीच, इसका मतलब होता है छत, आशियाना। व्यक्ति मेहनत करके अपने सिर पर एक छप्पर रखता है, वो छप्पर नीच कहा जाता है। मेहनत करके एक टीन शेड रखता है, उसको नीच बोलते हैं। हाँ, जिसके नीचे वो रहता है, जिसके वो नीचे रहता है। तो एक छत जिसके नीचे आप रह रहे हैं, तो वो छत आपने कैसे बनाई है? अपने दम से, अपनी मेहनत से बनाई है। ये देखिए एक इमेज है, इसमें ये चींटी जा रही है। ये इमेज दिखा रही कि ऊपर से आसमान से बारिश हो रही है, पर ये चींटी भीग नहीं रही। क्यों? क्योंकि इसने अपनी मेहनत से अपने ऊपर एक पत्ते को ढक लिया है, पत्ता अपने सिर पे रख लिया, अपनी पूरी बॉडी पे एक पत्ता रख लिया है। इसे क्या होगा? अब ये भीगेगी नहीं। अच्छा, ये पत्ता इसके पास कैसे आया होगा? इसने खुद उठाया होगा ना। तो आप जब अपने लिए एक छत बना लेते हैं, फिर उस छत के नीचे रह, रहते हैं, तो this is called that you have carved, carved out a niche for yourself, या you have carved a niche for yourself. ये मीनिंग है। The new photographer has successfully carved out a niche for himself. मतलब एक नया फोटोग्राफर है, लेकिन बहुत जल्द ही वो एक फेमस फोटोग्राफर हो जाता है। सब पूरी दुनिया उसे जान जाती वर्ल्ड ऑफ फोटोग्राफी में।
कैसे? By clicking some very close pictures of the family of a lion. अब आप समझिए, लॉयन की फैमिली की फोटोज लेना, बहुत करीब से फोटोज लेना, just imagine how dangerous it can be. लेकिन उस फोटोग्राफर ने, उस, उस न्यू फोटोग्राफर ने ये रिस्की काम किया, ये एडवेंचरस जॉब परफॉर्म करी, जिसके चलते पूरी दुनिया में उसकी तारीफ हुई, वर्ल्ड ऑफ फोटोग्राफी में उसे सब लोग जान गए, यानी कि उसने अपने लिए एक नीच को कार्व किया। तो इस सेशन में इतना ही। होपफुली आपको ज़रूर इंटरेस्टिंग लगा होगा, समझ में आया होगा। कैसा लगा मुझे आप ना कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं। अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स में शेयर भी कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye, take care. और हाँ, ये ज़रूर बताइएगा कि नेक्स्ट सेशन में आप कौन से ईडियम पे डिस्कशन चाहते हैं, मैं ज़रूर उस ईडियम पे वीडियो बनाऊंगा और आपके सामने लेकर आऊंगा। Till then take care, bye bye, जय भोलेनाथ, जय शिव शंकर।